आप सबका स्वागत है हमारे और आपके अपने YouTube channel all in one में। तो आज जो मैं आपके लिए वीडियो ले आया हूँ ये एकेडमिक arrangement, ठीक है, जो जम्मू डिवीज़न में गवर्नमेंट डिग्री कॉलेजेस में था 2021-22 के लिए, ठीक है, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे एक इनका नोटिस आया, काफ़ी दिन के बाद नोटिस आया है, यानी कि सोलह आठ को आया था नोटिस, उसके बाद ट्वेंटी सिक्स नाइन को आ रहा है, ठीक है, ये नोटिस। तो इसमें ये इन्होंने बताया हुआ है कि applicants for academic arrangement 2021-22 who have filled the choices can check college engaged for by logging on your website and join latest by October fourth twenty twenty one. Further dates can be had from the college concern, ठीक है। तो अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है। काफ़ी सारे बंदों को समझ नहीं आ रहा है कि कौन कौन एंगेज हुआ और चेक कैसे करना है कि किसको कौन सा कॉलेज मिला है, जब मिला भी है या नहीं मिला है, ठीक है। तो मैं इस वीडियो में वही सारा डिस्कस करने वाला हूँ। आपको आप वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। चैनल अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर करें, अगर डाउट है कोई या वीडियो अच्छी लगती है तो कमेंट ज़रूर करें, ठीक है। तो ये नोटिस है, यहाँ पे आपको इसको देखना है। यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स का नोटिस आया है, तो आपको हाँ याद रहे कि आपको फोर्थ अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन से पहले ज्वाइन करना है जिसका कॉलेज जिसको एंगेज हुआ है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि कॉलेज एंगेज आपको कैसे चेक करना है। सबसे पहले क्या करना है आपको, यहाँ पे लॉगिन, इन्होंने लिखा हुआ है ना कि लॉगिन करना आपको अपने अकाउंट में लॉगिन करना है, फिर एंटर एप्लीकेशन नंबर करना है, और फिर क्या करना है आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, डी ओ बी। उसके बाद आपको क्या करना है, ओ टी पी इंटर करना और लॉगिन कर देना, ठीक है। ओ टी पी आने में टाइम लग सकता है, आप मेल भी चेक कीजिए, अपना मैसेज इनबॉक्स भी चेक कीजिए, दोनों में आपको मेल आ सकता है, ठीक है। तो ये रहेगा। तो आगे मैं खोल के बताता हूँ कि काफ़ी सारे बंदों को कन्फ्यूज़न हो रहा है कि वहाँ पे आपको कैसे देखना है कि आपको कॉलेज कौन सा किस में एंगेज हुए हैं आप। तो फर्स्ट मैं दो बातें आपको क्लियर करना चाहता हूँ गाइज़, आप इतने परेशान ना होएं। आप सबसे पहले ना सिंपल एक तरीका लगा सकते हैं, जैसे कि आपके सब्जेक्ट में आप सबसे पहले यहाँ पे जाके ये देखो, view college wise vacancy list counselling one, यहाँ पे जाके वैकेंसीज दे सकते हैं आप सब्जेक्ट वाइज। अगर आपका, और फिर आप मेरिट भी यहाँ से चेक कर सकते हैं, ये जो नीचे ना मेरिट लिस्ट में आपका नाम होगा, यहाँ पे आप सीधा चेक कीजिए। अगर ये फर्स्ट काउंसलिंग है, अब इस काउंसलिंग सेकंड काउंसलिंग थर्ड भी हो सकती है इसकी। तो फर्स्ट में आपको क्या करना है, जैसे आपके सब्जेक्ट में ट्वेंटी पोस्ट है, अगर आपका ट्वेंटीथ या ट्वेंटीथ से नीचे रैंक है, मतलब मेरिट आप देख लीजिए मेरिट लिस्ट, तो फिर तो आपको अगर कॉलेज एंगेज नहीं भी हुआ, आगे मैं बताता हूँ, तो फिर भी आपको वहाँ से जी जी एम साइंस कॉलेज से जाके पता कर सकते हो। पर आपको श्योर है कि आपको कॉलेज मिल गया होगा अगर आपका जितनी वैकेंसीज हैं आपकी उसमें रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट में, उससे नीचे अगर आपका रैंक है, ठीक है। तो तो गाइज़ ये मैं आपको बता रहा था, ऐसे आपको चेक करना है। और हाँ, एक और इंपॉर्टेंट बात आपके लिए ये है कि ये काउंसलिंग वन लिस्ट है, ठीक है, ये काउंसलिंग वन लिस्ट है। इसके बाद काउंसलिंग टू लिस्ट भी आ सकती है, मतलब फोर्थ अक्टूबर के बाद आपको क्या करना है, जिनका नियर है, मतलब ट्वेंटी वैकेंसीज हैं, क्या पता उसमें से दस बंदे नहीं ज्वाइन करें तो थर्टी तक का नंबर आने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि फोर्थ अक्टूबर के बाद शायद वो नोटिस यहाँ पे दे देंगे, जैसे यहाँ पे दिया है, पर कई बार नहीं भी देते हैं वो यहाँ पे। तो फोर्थ अक्टूबर के बाद पहले भी आपको चेक कर लेना और उसके बाद भी यहाँ पे लॉग इन करके चेक करते रहना कि या अपनी ईमेल आईडी चेक करनी है, उस पर भी आपको मेल आ सकता है। तो ये था। अब मैं आपको बताऊँगा, आपको लॉग इन करना मैंने बता दिया, फिर उसके बाद मैं बताता हूँ आपको इंटरफेस कैसा रहेगा इसका।
तो गाइज़ ये मैंने स्क्रीनशॉट लिया लॉगिन करके, ये उस एप्लीकेंट का है जिसकी सिलेक्शन नहीं हुई है। तो उनका ये सिंपल आएगा, आपकी डिटेल आएगी, application number, post applied for, subject name, date of birth, ठीक है। और यहाँ पे ये सारा आएगा जैसे ये आएगा, ठीक है। तो जिनका नहीं हुआ होगा उनका ये ऐसे कॉलेज वाइज वैकेंसी चार्ट आ जाएगा, प्रेफरेंस जो फिल किया वो आ जाएगा, ठीक है। तो ये रहेगा कि जिनकी सिलेक्शन मतलब नहीं हुई है, आने वाले टाइम में हो सकती है, हो जाए तो ये शो करेगा सिंपल, ठीक है। तो अब मैं बताऊंगा दूसरा लॉगिन करके जिनकी सिलेक्शन हुई है उनका, ठीक है, वहाँ पे क्या आएगा ना ना। तो हेलो गाइज, मैं आपको बता रहा था कि ये देखो, ये है मतलब जिनकी सिलेक्शन हुई है। तो आपको क्या करना है, पूरी डिटेल आपके ऊपर मैंने जैसे पहले बताया, यहाँ पे नीचे आ जाएगा, नीचे ये रेड में आ जाएगा, यहाँ पे आपको कॉलेज अलॉटेड, ये देखो यहाँ पे ये जो दिख रहा है कॉलेज अलॉटेड, तो गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज मड़वा या जो भी है, यहाँ पे जो भी कॉलेज आपको अलॉट होगा उसका नाम आ जाएगा, ठीक है। तो यही आपको यही देखना है, फोर्थ अक्टूबर से पहले आप देख लें, अगर आपका मेरिट में होगा तो आ जाएगा, नहीं तो उसके बाद भी आप चेक करते रहेंगे, क्योंकि काउंसलिंग वन काउंसलिंग टू कुछ बंदे ज्वाइन नहीं करते हैं। तो ये था कि अकेडमिक arrangement के लिए आप कैसे अपना कॉलेज एंगेज चेक कर सकते हैं। जिसका नहीं आया तो वो वेट करें, ठीक है। मैंने जैसे बता दिया, आप नंबर ऑफ पोस्ट देखें और उसमें देखें कि आपका रैंक कितना था, तो उस रैंक में अगर फॉल करते हो फिर तो आपका नाम होना चाहिए और होगा भी, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कॉलेज अलॉटेड। अगर नहीं है तो आप नेक्स्ट काउंसलिंग का वेट कीजिए, ठीक है। Thank you. अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें, कोई डाउट अगर या वीडियो अच्छी लगती है। Thank you, have a nice time.